इन बारह नामों से पूजे जाते हैं बजरंगबली। जय श्री राम, जय बजरंगबली। आज के दिन ये नाम जपने से सब मंगल ही मंगल होगा। जानिए मंगल को जन्मे मंगलकारी हनुमान के अद्भुत और चमत्कारी बारह नामों के बारे में, जिनके जाप से आपके सारे कष्ट, रोग, पीड़ा और संकट खुद ब खुद नष्ट हो जाएंगे और जीवन में सब मंगलमय होगा। एक हनुमान। हनुमान जी का ये नाम इसलिए पड़ा क्योंकि एक बार क्रोधित होकर देवराज इंद्र ने दिन के ऊपर अपने वज्र का प्रहार किया था। वो वज्र सीधे इनकी ठोड़ी हनु पर लगा। हनु पर वज्र का प्रहार होने के कारण ही इनका नाम हनुमान पड़ा। दो अंजनी सुत माता अंजनी के पुत्र होने के कारण ही हनुमान का एक नाम ये भी प्रसिद्ध है। तीन वायुपुत्र हनुमान जी का एक नाम वायुपुत्र भी है। पवन देव के औरस पुत्र होने के कारण ही इन्हें वायुपुत्र भी कहा जाता है। चार महाबल हनुमान जी के बल की कोई सीमा नहीं है, वह बलवानों में भी बलवान हैं, इसलिए इनका एक नाम महाबल भी है। पाँच रामेष्ट हनुमान भगवान श्री राम के परम भक्त हैं। धर्म ग्रंथों में अनेक स्थानों पर वर्णन मिलता है कि श्री राम ने हनुमान को अपना प्रिय माना है। भगवान श्री राम को प्रिय होने के कारण ही इनका एक नाम रामेष्ट भी है। छह फाल्गुन सुख महाभारत के अनुसार पांडु पुत्र अर्जुन का एक नाम फाल्गुन भी है। युद्ध के समय हनुमान जी अर्जुन के रथ की ध्वजा पर विराजित थे। इस प्रकार उन्होंने अर्जुन की सहायता की और इसलिए उन्हें अर्जुन का मित्र कहा गया है। फाल्गुन सुख का अर्थ है अर्जुन का मित्र। सात लक्ष्मण प्राणदाता जब रावण के पुत्र इंद्रजीत ने शक्ति का उपयोग कर लक्ष्मण को बेहोश कर दिया था, तब हनुमान जी संजीवनी बूटी लेकर आए थे। उसी बूटी के प्रभाव से लक्ष्मण को होश आया था। इन्हें हनुमान जी को लक्ष्मण प्राणदाता भी कहा जाता है। आठ अमित विक्रम। विक्रम का अर्थ पराक्रमी और अमित का अर्थ है बहुत अधिक। हनुमान जी ने अपने पराक्रम के बल ऐसे बहुत से कार्य किए जिन्हें करना देवताओं के लिए भी कठिन था, इसलिए इन्हें अमित विक्रम भी कहा गया है। नौ उदधिक्रमण। उदधिक्रमण का अर्थ है समुद्र का अतिक्रमण करने वाले यानी लांघने वाला। सीता माता की खोज करते समय हनुमान जी ने समुद्र को लांघा था, इसलिए इनका एक नाम ये भी है। दस सीता शोक विनाशन। माता सीता के शोक का निवारण करने के कारण हनुमान जी का ये नाम पड़ा। ग्यारह पिंगाश। पिंगाश का अर्थ है भूरी आंखों वाला।
और इसका वर्णन कई धर्म ग्रंथों में भी किया गया है, इसलिए इनका एक नाम ये भी है। बारह दशग्रीवदर्प। दशग्रीव यानी रावण और दर्प यानी घमंड तोड़ने वाला। दशग्रीवदर्प का अर्थ है रावण का घमंड तोड़ने वाला। हनुमान जी ने लंका जाकर सीता माता का पता लगाया और रावण के पुत्र अक्षय कुमार का वध किया, साथ ही लंका में आग भी लगा दी। इस प्रकार हनुमान जी ने कई बार रावण का घमंड तोड़ा था, इसलिए इनका एक नाम ये भी प्रसिद्ध है।